जनवरी 2020 में मैंने नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई series rise of empires Ottoman को रिव्यू किया था। बेहतरीन History के साथ में एक्चुअल फैक्ट्स को मिलाकर अमेजिंग एडिटिंग की वजह से वो एक मस्ट वॉच सीरीज थी। एक सीरीज वो थी और एक सीरीज ये है, दोनों ही मस्ट वॉच है। हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है rajanxsingh, आप देख रहे हैं featflix। और दोस्तों ये सीरीज और ढेर सारे मस्ट वॉच अमेजिंग मूवीज और सीरीज सिर्फ नेटफ्लिक्स पर ही अवेलेबल है, मगर अनफॉर्चुनेटली नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एच डी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपये में, वो भी सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एच डी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपये में, वो भी पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल्ड वीडियो को देखिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
सब्सक्राइब कीजिए featflix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Age of Samurai battle for Japan, shockingly ये एक जापानीज नहीं बल्कि एक अमेरिकन टीवी सीरीज है जो कि रिलीज हुई ऑल ओवर इंडिया में नेटफ्लिक्स पर 24 फरवरी 2021 को, और ये इसकी ओरिजिनल लैंग्वेज यानी कि सिर्फ English में ही रिलीज हुई। वैसे इसका पहला सीजन कंसिस्ट करता है मात्र 6 एपिसोड का, हर एक एपिसोड लगभग 40 मिनट के हैं, तो ओवरऑल पहले सीजन को आप सिर्फ 4 घंटे में देख सकते हैं। इस सीरीज की अमेजिंग स्टोरी हमें लेके जाती है ईयर 1551 में फ्यूडल जापान में। अब इसके पहले कि आप ये अमेजिंग सीरीज को एंजॉय करें, ये बहुत ही ज़रूरी है कि आपको फ्यूडल जापान का असल मतलब समझ आए, जो कि अनफॉर्चुनेटली इस सीरीज ने कवर नहीं किया। जापान में साल 1185 तक एक एम्परर यानी कि एक राजा ही जापान पर रूल करता था, मगर अनफॉर्चुनेटली इस राजा की अपने ही राज्य पर यानी कि अपने ही जापान पर धीरे धीरे पकड़ ढीली होती गई और फाइनली एक सिविल वॉर ब्रेकआउट हुआ। तो जापानी एम्परर ने एक आर्मी बनाई जिसे बाद में आगे जाकर समुराई कहा गया, ताकि ये समुराई जाकर इस सिविल वॉर को जीत के एक तरीके से सिविल वॉर को खत्म कर सके। और फाइनली जब ये समुराइज जीतकर वापस आए तो इन समुराइज के लीडर को शोगन नाम दिया गया। अब शोगन नाम इसलिए नहीं दिया गया ताकि ये बहुत बड़ा नाम है या इसके बहुत ही अच्छे मतलब है, ये एक पॉलिटिकल रीजन की वजह से दिया गया, क्योंकि अगर इतना ताकतवर बंदा जंग जीत कर आ रहा है तो ऑब्वियसली रीजन थी उस टाइम पे लोगों को डर लगा रहता था, खास करके एम्परर को, कि भैया ये तो जंग जीत के आया है, कहीं ना कहीं मेरा तख्ता ही ना छीन ले मुझसे। इसीलिए पॉलिटिकल रीजन की वजह से इनके जो लीडर होते हैं, जो आर्मी के लीडर थे, उनको शोगन नाम दिया गया ताकि ये कभी भी एम्परर से उनकी गद्दी छीन ना सके। अब सिंपली पुट, जापान में एक ऐसा इरा आ गया था जहां पर ऐसे ही स्मॉल स्मॉल आर्मी के लीडर्स जापान के अलग अलग इलाकों पर एक तरीके से राज करते थे। सो बेसिकली ये शोगन जो है वो अलग अलग राज्य पे राज करते थे और ये एम्परर के अंडर आते थे। सो बेसिकली एम्परर इन शोगन्स को कंट्रोल करते थे और शोगन्स अपने अपने लैंड्स को कंट्रोल करते थे, और इसी चीज को फ्यूडल कंट्रोल या फिर फ्यूडलिज्म या फिर फ्यूडल जापान कहा गया। साफ शब्दों में कहूं शॉर्ट में तो फ्यूडलिज्म एक तरीके की गवर्नमेंट है जो कि अमीर लैंडलॉर्ड से समझौता करके उनके ऊपर किसी न किसी तरीके से अपना कंट्रोल रखती है। और बदले में लैंडलॉर्ड्स जो कि शोगन्स कंट्रोल करते हैं, वो शोगन से अपने अपने लैंड को एक तरीके से राज करते थे। सो, कुछ इस तरीके से एक कमजोर एम्परर भी इन लैंडलॉर्ड्स की वजह से और उनके अंडर काम कर रहे हैं इन शोगन्स की वजह से ही सही, लेकिन अपने राज्य पर यानी कि जापान पर एक तरीके से अपना राज्य चला रहे थे। मगर इससे एक प्रॉब्लम हो गई। अब ये जो लैंडलॉर्ड थे, जिन्हों डायम्यो भी कहा जाता है, वो अपने अपने लैंड पर कब्जा कर रहे थे, उनके अंदर शोगन्स वगैरह ये सब थे। बट धीरे धीरे जाके ये लैंडलॉर्ड्स इतने पावरफुल हो गए कि इनको लगा कि यार हम ही क्यों नहीं पूरे जापान पर कंट्रोल करें। और कहीं ना कहीं हर एक लैंडलॉर्ड यानी कि इन डायम्योस को जापान पर अपना कंट्रोल करना था। और ये करना सिर्फ एक ही चीज से पॉसिबल था, बाकी लैंडलॉर्ड्स यानी कि बाकी डायम्योस को उनके सामने झुकाकर या उनको हराकर जंग में जीत कर किसी न किसी तरह इनको जापान पर कंट्रोल करना था। तो 1551 से लेकर सिक्सटीन्थ सेंचुरी तक एक बहुत बड़ा जंग जो कि ऑलमोस्ट 100 सालों तक चला, एक तरीके का सिविल वॉर चला था पूरे जापान में, ये तय करने के लिए कि कौन सबसे ज्यादा पावरफुल है, कौन है जो पूरे जापान पर राज कर सकता है। और ये शुरू हुआ ओडा नोबुनागा से, जो कि पहले इंसान थे जिन्होंने पूरे जापान को अपने रूल के अंडर लाने की कोशिश की, चाहे उसके लिए कितने भी खून क्यों ना बहाने पड़े। तो क्या वो ऐसा कर पाए या नहीं, कुछ इसी अमेजिंग स्टोरी को गजब के हिस्टोरिकल फाइटिंग सीक्वेंसेस, हिस्टोरियन के एक्चुअल फैक्ट से एक्सप्लोर करती है सीरीज, जिसका नाम है age of samurai battle for Japan.
The wheels were now set in motion for the most decisive struggle for power in the whole of Japanese history. The real battle for Japan was about to begin.
First things first, मेरे अपने डाउट्स थे इस सीरीज को देखने के लिए। सबसे पहले तो मैं सोच रहा था कि भाई क्यों अपनी History को छोड़कर मैं किसी और के History के बारे में जानूं, बट फिर भी मैंने सोचा कि चलो यार ट्राई करते हैं, देख लेते हैं, क्या पता अच्छी लग जाए। And god this series was amazing. अब किसी भी हिस्टोरिकल Documentary में प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, जहां पर हिस्टोरियन के फैक्ट्स के साथ साथ विजुअली भी सीरीज को एंटरटेनिंग बनाना पड़ता है, वरना कहीं ना कहीं ऑडियंस यानी कि हम सीरीज को देखते देखते बोर हो सकते हैं। अब ये सारी चीजें तो इस सीरीज में थी, बट ये सीरीज उससे एक स्टेप आगे लेके जाती है, यानी कि डायम्योज है, शोगन्स है, उनके सपोर्टर्स हैं, तो हो सकता है कि सीरीज समझने में आपको थोड़ी दिक्कत हो, बट अगर आप बराबर सीरीज में फोकस रहेंगे तो आपको जरूर ये सीरीज पसंद आएगी। आई मीन ये सीरीज विजुअली इतना अट्रैक्टिव था, इतना अच्छा था, इतना अमेजिंग था कि जब छह एपिसोड इसके खत्म हो गए, जब ये सीरीज खत्म हो गई, तो मुझे लगा यार इसके छह नहीं दस एपिसोड होने चाहिए थे। सीरीज कहीं ना कहीं अगर मुझे खटकी तो सिर्फ एक जगह, सीरीज के नाम में ही समुराई टाइटल दिया गया है। समुराई कोई छोटा मोटा वर्ड नहीं है, समुराई जब वर्ड ही आता है ना भाई, तो हमें टॉम क्रूज नहीं, सॉरी टॉम क्रूज नहीं, तो हमें ऐसा लगता है कि मार धाड़ होगा, बहुत सारी चीजें होंगी इस सीरीज में। समुराई के बारे में बताया तो क्या, बट बस इतना बताया गया कि samurai is like equal to fighting, fighting and fighting. हमें उनके पास्ट के बारे में, वो कैसे आए या उनको समुराई नाम कैसा दिया गया, ये सारी चीज़ें नहीं बताई गई, जो कि मुझे ऐसा लग रहा था क्योंकि एक Documentary है तो कहीं ना कहीं समुराई वर्ड अगर टाइटल में डाला गया है तो उसके ऊपर फोकस किया जाएगा, बट अनफॉर्चुनेटली नहीं किया गया। बट स्टिल साइड में रखते हुए कि समुराई के बारे में नहीं बताया गया, बट उन सौ सालों के बारे में बखूबी बेहतरीन तरीके से जितने कम समय में हो सके उतने कम समय में ये सीरीज बेहतरीन तरीके से उस पूरे ईरा को हमारे सामने प्रेजेंट करती है। ओवरऑल कहूँ दोस्तों तो ये सीरीज डेफिनेटली एक मस्ट वॉच है मेरी तरफ से, ट्रस्ट मी आप डिसअपॉइंट नहीं होंगे। और इसीलिए इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं इस बेहतरीन सीरीज को रेट करूंगा एट आउट ऑफ टेन। दोस्तों कहीं मत जाइए क्योंकि वक्त आ गया है नेटफ्लिक्स के गिव अवे के क्वेश्चन का। क्वेश्चन पूछने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे पिछले वीडियो के जितने भी नेटफ्लिक्स के गिव अवेज के विनर है वो रैंडमली कभी भी हमारे ऑफिशियल यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट पर या फिर हमारे ऑफिशियल INSTAGRAM पेज पर ही अनाउंस किए जाएंगे, तो दोनों ही जगह डेली चेक करना बिल्कुल ना भूलें। और इस वीडियो के नेटफ्लिक्स के गिव अवे का क्वेश्चन बहुत सिंपल है, आपको बताना है कि इस सीरीज का नाम क्या है। सीरियसली मतलब इतने सिंपल सवाल पूछ रहा हूं मैं, इस सीरीज का नाम क्या है? नाम कमेंट में मेंशन करना है, उसके आगे लगा देना है वर्ड featflix, कोई भी हैशटैग यूज न करे, विनर्स रैंडमली अनाउंस किए जाएंगे। कंडीशंस बहुत ही सिंपल है, आपको इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, हमें हमारे ऑफिशियल INSTAGRAM पेज पर फॉलो करना है। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो विनर होने के बाद में भी आपका give away null and void हो सकता है दोस्तों। तो इसी के साथ साथ उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये सीरीज रिव्यू पसंद आया होगा, उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे सारे मूवी और सीरीज रिव्यू पसंद आते हैं, और उम्मीद करता हूं कि हमारे नेटफ्लिक्स के गिव अवेज भी पसंद आते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हम ये सारी चीज़ें करते रहें तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। स्टे होम स्टे सेफ, वरना ऑलमोस्ट अब महाराष्ट्र लॉकडाउन पे आने ही वाला है।